जी तो दोस्तों आज के iFactner.com के confusing words in English video tutorial में हम bald और bold का difference जानने की कोशिश करेंगे और फिर हम इन दोनों words को different tenses में, sentences में use करते हुए इनका usage जानेंगे तो शुरू कहते हैं आज का iFactner.com का video tutorial bald, b-a-l-d bald कहते हैं गंजे को, टकलू को, टकले को यानि के वो लोग जिनके सर के उपर कम बाल हों या बिलकुल ही न हों और bald adjective के तौर पे use होता है जबके bold, आम तोर पे हम use करते हैं बहादूर कोई बहादूर बंदा हो, कोई बहादूर attempt की जाए तो उसको हम bold attempt या bold person कहेंगे यानि कि कोई fearless आदमी हो, औरत हो ये adjective के तौर पे use होता है और कई दफ़ा bold हम जिसना computer में Microsoft word में या कोई भी letter लिखते हुए हम कुछ चीजों को मोटा कर दें जिसना मैंने इस word को मोटा किया हुआ है तो उसको भी हम bold letters कहेंगे अब इन दोनों words को हम sentences में use करते हैं present, past or future indefinite tenses में bald, he is bald, वो गंजा है he is bald, bold, she is a bold lady वो एक बहादूर खातून है वो एक बहादूर औरत है she is a bold lady अब past में एक sentence मनाते हैं his bald head was shining उसका गंजा सर चमक रहा था अब जिसना लोग होते हैं गंजे तो अगर वो धूप में जाएं तो उनका सर चमक ने लग जाता है तो यहाँ पर हमने कहा his bald head was shining जबके bold को हम इसना यूज कर सकते हैं that was a bold attempt to solve the situation के वो एक अच्छी attempt थी, बहादूर attempt थी के situation को solve किया जाए, crisis को solve किया जाए that was a bold attempt to solve the situation अब एक एक future का sentence बना लेते हैं I will go bald मैं गंजे हो जाएंगा क्यूं? क्यूंकि मेरे बार रिल के रहे हैं I will go bald जबके bold को हम इसना यूज कर सकते हैं अब मैं इसको यानि के जो हम bold letters में लिखते हैं मोटा करके लिखते हैं उस sense में यूज कर रहा हूं sentence में I'll highlight the difficult words in bold के जो difficult words हैं, मुश्किल, शब्द हैं, लफ्ज हैं उनको मैं bold में highlight कर दूँगा I will highlight the difficult words in bold जल्दी से एक दफ़ा recap कर लेते हैं bald गंजे, टकले, टकलू को कहते हैं यानिके वो लोग जिनके सर पे कमबाल हों या बिलकुल ही ना हों जबके bold बहादूर शक्स को कहते हैं, औरत को कहते हैं या फिर आप कोई भी चीज bold कर के लिखें तो उसको कहते हैं sentences हमने बनाए He is bald जबके She is a bold lady His bald head was shining जबके That was a bold attempt to solve the situation I will go bald जबके I'll highlight the difficult words in bold तो guys and girls thank you very much कि आपने मुझे इस tutorial के लिए जॉइन किया अगर tutorial पसंद आया हो तो please like का button ज़रूर प्रेस करें और अपने friends और family के साथ इसे ज़रूर शेयर करें ifactner.com को मजीद tutorials के लिए जुरूर विजिट करें मैं आप से मिलूंगा एक और नए tutorial में Until then, take care, keep learning, keep enjoying, good day